दीपावली पर घर में लाएं यह एक चीज खुल जाएगी, किस्मत के ताले घर जाएंगे, धन के भंडार। दोस्तों, दीपावली आने को है। हिंदू धर्म में दीपावली के पर्व का विशेष महत्व है। दीपावली में घरों को दीपक कौन से सजाया जाता है। इस दिन मुख्यतः गणेश जी और मां लक्ष्मी का पूजन किया जाता है। गणेश जी के पूजन से शुभ और लाभ की प्राप्ति होती है। महालक्ष्मी खुशहाली और संपन्नता का वरदान देती है। पूजा का शुभ मुहूर्त होगा द ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर को शाम 6:53 से रात्रि 8:16 तक। प्रदोष काल पूजा मुहूर्त होगा शाम 5:43 से 8:16 तक। धनतेरस के दिन खरीदारी करना बहुत शुभ माना जाता है। इस दिन की गई खरीदारी लाभ देती है और पूरे साल घर में सुख समृद्धि को बनाए रखते हैं। धनतेरस पर द ट्वेंटी थर्ड ऑफ अक्टूबर के दिन राहु काल शाम 4:30 से 6 ओ क्लॉक बजे तक रहेगा। इस दिन 4:30 बजे से पहले या 6 ओ क्लॉक बजे के बाद ही खरीदारी करें। धनतेरस के दिन गहने, वाहन, घर की कीमती चीजें आदि की खरीदारी की जाती है। इसके अलावा इस दिन झाड़ू खरीद कर इसकी पूजा करने से निर्धनता दूर हो जाती है, घर में अपार सुख समृद्धि आती है। इस दिन बर्तन भी खरीदे जाते हैं। आप भी इस शुभ अवसर पर अपने सामर्थ्य अनुसार खरीदारी कीजिए। साथ ही इस दीपावली पर कमलगट्टे के बीज और कमल गट्टे की माला जरूर अपने घर लाए, बाजार में आसानी से मिल जाती है। इससे जातक को समृद्धि संपन्नता का आशीर्वाद देती है। इन उपायों में कई वस्तुओं का उपयोग किया जाता है। उन्हीं में से एक है कमल गट्टा। वैसे तो कमल के पांचों अंगों में देवी मां का वास माना जाता है और मां को कमल का हर एक अंग प्रिय है, लेकिन सर्वाधिक प्रिय है कमल का बीज अर्थात कमल टा। यह कमल के पौधे में से निकलता है। यह कमल के बीज दिखने में काले रंग के होते हैं। आज हम आपको बताएंगे मां लक्ष्मी के प्रिय कमलगट्टे के कुछ बेहद ही असरकारक उपाय जो दीपावली के शुभ अवसर पर किए जाते हैं। हिंदू धर्म शास्त्रों में धन की देवी महालक्ष्मी का विशेष महत्व माना जाता है। वेदों पुराणों में वर्णित है कि मां लक्ष्मी ही संपूर्ण जगत का पालन पोषण करके हर व्यक्ति के कर्मों का फल धन के रूप में प्रदान करती है। लक्ष्मी से ही जीवन अर्थपूर्ण है और मां लक्ष्मी ही धन, ऐश्वर्य, सुख, वैभव और संपन्नता प्रदान करती है। मां लक्ष्मी के विभिन्न स्वरूपों में सबसे महत्वपूर्ण है मां लक्ष्मी का पद्मा स्वरूप, जो धन की मूल देवी मानी जाती है। इनका निवास पद्मावत में होता है। पद्मा पद्मा से बना है और पद्मा कमल को कहते हैं। इसी कारण देवी लक्ष्मी को महाविद्या कमला भी कहा जाता है। जिस तरह भगवान शिव को रुद्राक्ष प्रिय है, भगवान विष्णु को तुलसी माला, श्री कृष्ण को वैजंती माला, उसी तरह माँ लक्ष्मी को प्रिय है कमल गट्टे की माला। माँ लक्ष्मी का आसन कमल का पुष्प है और कमल गट्टा इसी कमल कोच का बीज होता है, इसलिए माँ लक्ष्मी के मंत्रों का जाप करने के लिए कमल गट्टे की माला सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है। तो यह है कमल पुष्प के अंगों का महत्व। इसलिए धनतेरस और दीपावली की पूजा में कमल गट्टे का विशेष रूप से प्रयोग किया जाता है। इसे धन संपत्ति के भंडार भरे रहते हैं। माँ लक्ष्मी की असीम कृपा प्राप्त हो जाती है। धन धान्य की कभी कमी नहीं रहती। कर्ज वगैरह की समस्या तो दूर की बात है, आपके घर धन आगमन में कोई बाधा नहीं आती, निरंतरता बनी रहती है। दीपावली पर कमलगट्टे की माला माँ लक्ष्मी की प्रतिमा पर पहना कर पूजा करने से हमेशा सुख, शांति और समृद्धि बनी रहेगी। अगर आप पैसों की किल्लत से जूझ रहे हैं तो दिवाली के दिन महालक्ष्मी के महामंत्र ओम श्रीम हरीम श्रीम कमले कमलाले प्रसीद प्रसीद श्रीम हरीम श्रीम ओम महालक्ष्मी नमः इस मंत्र का कमलगट्टे की माला से कम से कम 108 बार जाप करें। इसे जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होती। माँ की कृपा से कार्यों में आ रही रुकावटें दूर हो जाती है। रोजाना सुबह शाम माला जपने से माँ लक्ष्मी सभी मनोकामनाएं पूर्ण कर देती है। घर में आर्थिक तंगी बनी हुई है, आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया वाली स्थिति है, धन आता तो है पर रुकता नहीं है। ऐसी स्थिति में कमल गट्टे की माला से दीपावली की रात्रि में लक्ष्मी के सिद्ध मंत्र ओम महालक्ष्मी नमः इसका 51 माला जाप करें। घर के हालात चमत्कारी रूप से बदलते नजर आएंगे। माँ लक्ष्मी का स्थायी वास हो जाएगा, धन की कभी कमी महसूस नहीं होगी। इस दीपावली पर घर में ट्रेन में चढ़ा श्री यंत्र लाए, घर के उत्तरी दीवार पर इसे लगाएं, बेडरूम में ना लगाएं, उस पर कमलगट्टे की माला लगा दे। इस श्री यंत्र पर प्रतिदिन गूगल की धुनी देते रहें, इससे माँ लक्ष्मी शीघ्र प्रसन्न होती है, धन प्राप्ति के आसान अवसर प्राप्त हो जाते हैं। माँ लक्ष्मी की चांदी की प्रतिमा हो तो धनतेरस पर उस प्रतिमा को पंचामृत से स्नान कराएं, फिर गुनगुने शुद्ध जल से स्नान कराकर लाल चंदन कुमकुम केसर से रंगे अक्षर लाल गुलाब कमल के पुष्प अर्पित करें। मखाने की खीर का भोग लगाएं। माँ के सामने लाल आसन पर बैठकर कमलगट्टे की माला से 108 बार माँ के बताए मंत्र का जाप करें। दिवाली पर अग्नि में 108 कमल घंटों की आहुति देने से भी माँ लक्ष्मी को प्रसन्न किया जा सकता है। इसे लगातार 21 दिनों तक या फिर हर बुधवार के दिन नियमित रूप से करेंगे तो आपकी धन संबंधी समस्याएं हमेशा के लिए समाप्त हो सकती है।
व्यापार संबंधी मुश्किलों का सामना कर रहे हो, व्यवसाय में दिक्कत है आ रही हो तो दीपावली पर अपने कार्यस्थल पर कमलगट्टे की माला बिछाकर उसके ऊपर माँ लक्ष्मी की स्थापना करें। इससे अड़चने दूर होकर व्यापार चल पड़ता है, आमदनी में बढ़ोतरी होती है। दीपावली पर कमलगट्टे की माला श्री जगत प्रसूता नमः इस मंत्र का जाप जरूर करें। धन की समस्याओं को दूर करने में यह बहुत ही असरकारक उपाय है। दीपावली में मखाने की खीर यज्ञ में कमल गट्टे मिलाकर लक्ष्मी को भूख जगाने से मां प्रसन्न होकर धन की वर्षा करती है। दीपावली की पूजा करते वक्त 11 कमल गट्टे, 7 गोमती चक्र, 5 सफेद ओढ़िया, एक मोती शंख और कुछ अक्षर लाल वस्त्र पर रखकर उनका भी पूजन करें। दूसरे दिन सुबह उसी वस्त्र में लपेटकर पोटली बनाकर घर में धन रखने के स्थान पर रखें। यह धन को आकर्षित करती है। आपकी तिजोरी कभी खाली नहीं रहेगी। धन आगमन में निरंतरता बनी रहेगी। पूजा पाठ के दौरान गले में कमल गट्टे की माला धारण करने से लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। कमल गट्टे की माला धारण करने के लिए शुक्रवार के दिन सुबह नदी के बाद मां के चरणों में माला को रखें। मां लक्ष्मी के पूजन के बाद 108 बार ओम श्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः इस मंत्र का जाप करें और फिर इस माला को धारण करें। अपने कार्यस्थल पर क्रिस्टल के श्री यंत्र के आसपास कमलगट्टे की माला लपेटकर हमेशा रखें। व्यवसाय में आ रही बाधाएं दूर होकर धन का प्रवाह अच्छा बना रहेगा। निर्विघ्न पूर्ण तरीके से कामकाज चलता रहेगा। कमलगट्टे की माला को केसर से रंगा कर लाल वस्त्र में बांधकर तिजोरी में रखने से पैसों की किल्लत खत्म हो जाती है। दिवाली के किसी भी शुभ मुहूर्त में तीन पीली कौड़ी या तीन कमलगट्टे और एक सुपारी किसी लाल वस्त्र में लपेटकर मां लक्ष्मी के चरणों में अर्पित करें। पूजन के पश्चात इन सभी चीजों को अपनी तिजोरी में रख देंगे। फिर हर शुक्रवार को इसे धूप दीप दिखाएं। आपको मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होगा और मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। अक्षय तृतीया, दीपावली, अक्षय नवमी, इन दिनों में कमल गट्टे की माला से कनकधारा स्तोत्र का पाठ करना धन आगमन के नए स्रोत खोल देता है। दीपावली के इन फाइव दिन के उत्सव में माता काली की दो बार पूजा होती है, एक नरक चतुर्दशी पर जिसे काली चौदस कहते हैं और दूसरी दिवाली की अंधेरी रात को काली पूजा खास उद्देश्य की जाती है। इस पूजा कमल गट्टे का प्रयोग अवश्य करें। दोस्तों और पापियों का सोहर करने के लिए माता दुर्गा ने ही मां काली के रूप में अवतार लिया था। माना जाता है कि श्रद्धा पूर्वक मां काली के पूजन से जीवन के सभी दुखों का चमत्कारी रूप से अंत हो जाता है, शत्रुओं का नाश हो जाता है। मान्यता है कि मां काली का विधिवत पूजन करने से जन्म कुंडली में बैठे राहु और केतु भी शांत हो जाते हैं।
माँ काली की पूजा या भक्ति करने वालों को माता सभी तरह से निर्भीक और सुखी बना देती है। वो अपने भक्तों को सभी प्रकार की परेशानियों से बचाती है। तो इतनी लाभकारी है कमल गट्टे की माला और दीपावली का शुभ अवसर भी आया है तो मौके का लाभ जरूर उठाएं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, नोटिफिकेशन ऑल बटन को दबाना ना भूलिए।